हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर निखिला मैं आज आपके लिए एक ऐसा टॉपिक लेके आई हूँ जो बच्चों से रिलेटेड है और अकसर उस चीज़ को लेके उनके पैरेंट्स जो हैं बहुत जादा परिशान रहते हैं यह जो टॉपिक है हमारा वो बच्चों की मेंटल हेल्थ को लेके हैं यानि कि अगर उनको कोई पॉब्लम है मेंटली कोई पॉब्लम है तो उससे रिलेटेड यह आपकी वीडियो है बहुत सारे पैरेंट्स को ऐसा लगता है कि दूसरों को देख को ऐसा लगता है कि उनके साथ वो चीज़े ठीक हो जाती है लेकिन बहुत सारे पैरेंट्स ऐसे भी है कि उनको पता भी होता है कि उनके बच्चों को कुछ ना कुछ पॉब्लम है तो उनके बच्चों पर क्या होता है कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि समाज की वजए से वह डॉक्टर के बास नह करवाते हैं तो बहुत सारी कंडिशन ऐसी होती है और जो मेंटल प्रवब्लम है प्रचों में प्रच्चों में इस पेशली जो होती है वो एक्चली इतनी जल्दी डाइग्नोज नहीं आप कर पाते हो कि उनको पॉब्लम क्या है क्योंकि अगर उनको जो कोई फिजीकल जो आपको दिख रहे है तो वो तो आप एजली उसको क्योर कर लोगे। उनको में प्रॉब्लम है तो उसके जल्दिक तो आप सब्ज़ानी कर iemand तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको बच्चों को mental problem है mentally health issues है कुछ भी तो उनको doctors के पास लेके जाई है और उनका check-up कराई है अभी मैं पहले आपको यह बताती हूं कि इसके क्या क्या problem हो सकती है कि कौन कौन सी जो डिजीज है वो बहुत ज़दा common है इसमें बच्चों में अगर कोई problem होती है mentally health problem होती है तो उसमें बहुत ज़दा common यह है ADHD एक डिजीज है उसमें क्या होता है कि बच्चा जो है किसी चीज में concentrate नहीं कर पाता है अगर आप उसको कुछ समझाओगे तो उसको समझ में ही नहीं आएगा कि आप उसके साब में क्या बोल रहे हो और एक और इसम्टम्स यह आते हैं कि उसका जो behavior है वो बहुत ज़दा चेंज हो जाता है अगर वह उसको कुछ कर रहा है वो वह चीज़ें पसंद आ रही है और सडल उसको क्या होता है कि उस चीज से नफरत हो जाती में यह लग रहे हैं कि आप इसके अलावा और भी प्रोब्लम्स होती है एक तो ऑटिजम की जो प्रोब्लम है ठीक है वह बहुत ज़्दा कॉमन हो गई है ठीक ऑटिजम में बच्चे क्या होते हैं कि आई टू आई कॉंटेक्ट नहीं करते हैं अगर आप उनसे कुछ भी पूछो गए या कुछ भी उनको बताओंगे तो आपकी तरफ नहीं देखेंगे वह हमेशा इधर उदर देखते रहेंगे और उनका बिहेवियर भी बहुत जल्दी चेंज हो जाता है या वह आपसे ऐसे सवाल करना स्टार्ट कर देंगे जिनके आंसर आपको देना बहुत मुश्किल हो जाएगा या आप उ आप दियों को बड़ाइस को रिपिटी चीज को करते रहेंगे तो ऑटिजम की यह बहुती है कि जो बच्चा होता है एक जो प्रॉब्लम है वो सीजोफरीनिया की है अगर बच्चे को ये प्रॉब्लम है तो उसका जो बिहेवियर वो तो चेंज हो गा ही लेकिन उसको भ्रह्म बना रहेगा बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि उनके आसपास कोई भी नहीं होता है ल जिसके वज़े से बहुत जादा परिशान रहते हैं वो और ऐसी ये प्रब्लम होती है इसमें कि जो बच्चे ये सोखते है कि जो वो बोल रहे हैं, वो ही सच है उनको ऐसा लगता है कि उनको खुछ चीजे सुनाई दे रही हैं जिसकी वज़े से बहुत ज़्यादा वह पर आप कई बार बोलते हैं कि उन्हें कुछ सुनाई दे रहा है पर आप क्या करते हो कि ए ग्नोर कर देते हो सारी चीज़ों को कि बच्चे ऐसा इस शरारत करने के लिए और बोल रहा होंगे लेकिन यह एक तो वहां पर बहुत सारे लोग होते हैं, तो उनसे वह इंटरेक्ट नहीं करते हैं, उनसे वह बात नहीं करते हैं, उनसे वह डरते हैं, उनको यह लगता है कि वह उनके दुश्मन हैं, मतलब कि और वह कुछ अगर खाने के लिए भी देते हैं, बच्चे को या पीने के लिए तो उनको लगता है कि उसमें कुछ मिक्स किया हुआ हुआ है उनके लिए सेफ नहीं है और इस कंडििशन में कभी-कभी यह होता है कि आपने पैरेन्ट्स को भी वह समझते हैं कि उनके लिए हमफुल है तो यह सारी condition होती है कि आपका बच्चे अगर इन सारी condition से जूज रहा है अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे को इन में से कोई भी problem है ठीक है तो आप उनमें notice करिए अगर वो एक दिन कर रहा है ऐसे चीज़ें दो दिन कर रहा है तो वो normal है उसमें कोई problem नहीं लेकिन आप उसको observe करिए अगर continuous दो तीन वीक तक वही चीज़ें होती रहती है ठीक है तो आपको जरूर दिखाना चाहिए डॉक्टर को लेकिन कुछ बच्चे क्या होते हैं कि टीवी में देखके या कार्टून बगर देखके उनको शरारत सूचती है और उनको वो रिपीटिट क परने की जरूरत है क्योंकि आप उनके साथ हमेशा रहते हैं तो आप इस चीज़ को बहुत ज़्यादा बेटर देख सकते हैं कि आपके बच्चा जो कर रहा है जो एक्टिवीटी कर रहा है उस वो सच में वो ऐसी प्रॉब्लम है या वो जान मुझ के वो चीज़ें कर रहा के अगर हो सकती है क्रोमोस होती है या जब बत्या मुझ Chi चेफरी को गरमोसर्मोसुप वो सकती है और जाई कि तको गर इनफेक्शन वांव जैसे की टॉर्च इंफेक्शन अगर उसको होता तो में भी आपको पता चलते चलते तीन स्टार्टिंग में तो आप नहीं इतना नहीं करते हो लेकिन तीन साल तक आपको पता चल जाना चाहिए कि उसको प्रॉब्लम वही है या नहीं है और इसमें क्या होता है कि बच्चे को बहुत जदा जो आप अगर उसको देखेंगे या दिहान से उसके जो इंटम सो रहे हैं उसको करेंगे एक तो बच्चे को बहुत जल्दी घब्राहट होने लगती है अगर वो किसी नए परसन से मिलता है तो उससे वह घब्रा जाता है उसकी नीन जो है वह बहुत जादा डिस्टरब रहेगी रात भर वह जगेगा दिन में थोड़ा सो जाएगा या आपको तंग करता रहेगा तो यह सारी चीज़ें आप देख सकते हैं कि इस वज़े से उसको पॉब्लम हो रही है और एक इसमें से यह रीजन भी है कि अगर बच्चे को किसी से बहुत ज़दा लगाव होता है और सड़न से वह उससे दूर चला जाता है तो भी उसको ब स्टार्टिंग में तो इसनी पॉब्लम नहीं आएगी लेकिन अगर धीरे-धीरे वही चीज़ें रिपीट होती रहेंगी तो उसको आगे चलके मेंटली डिसॉर्डर वो हो सकता है मैंने आपको यह सारे सिम्टम्स बताए हैं अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके बच्च सब्सक्राइब करते हैं तो आप यह ध्यान रखिए कि जो आपके अंदर बच्चा है वह आप जो खा रहें उससे उसको नरिश्मेंट मिल रहा है और उसका डवलपमेंट भी उससे ही हो रहा है तो हम यह बोलते हैं कि अगर आप प्रिग्नेंट हैं तो एक घ्रत आता है कल् सकते हैं तो यह सारे चीज स्वार्य आप लेके अपने बच्चे को क्या है कि असे धुर रख सकते हैं जब बच्चा हो जाता है तो भी बहुत छारी उसी चीज़ेंगें लान्य दुबॉर कि नाशन में उसका शक्राइब है सवनप्राशन की विर्धी करते हैं ठीक है तो उसमें बच्चों को ड्रॉप दी जाती है जिसमें सोना वगरा मिक्स होता है तो उससे चलके उसकी इम्मुनिटी भी बोस्ट होती है और उसका ब्रेइन का डवलेप्मेंट बहुत अच्छे से होता है तो यह जो है कि हम 16-17 साल बच्चों को यह हम देते हैं तो आप हमारे क्लीनिक आके सुर्ण प्राशन भी करवा सकते हैं और आज कल क्या होता है कि जो अगर देंगे तो ठीक है उसका है आपको असर जो बच्छे को दे रहे हैं तो उससे भी फाइदा है लेकिन जो एक नक्षत्र बोला गया है अगर पर जरूर देते हैं तो वह जादा बेनिफीशियल जो एक महिने में आप दे रहे हैं और एक दिन में वह दे रहे हैं तो उसका आसर जो है वो धीरे धीरे करके बढ़ती है वैसे ही उसका जो brain का development होता है वो होता रहता है ठीक है तो आप उसके सामने जो भी activity करोगे वो तो सीख जाता है ठीक तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके बच्चे को इन में से कोड भी problem है तो आप उसके सामने ऐसा behave करें कि उसको कुछ problem नहीं है पहली बात तो यह है ठीक है अगर उसको speech की कोई problem है तो speech therapies भी होती है और आप घर पे भी जिस word पे या जिस sentence पे वो अटक रहा है तो उसको repeatedly उसको बोलने के लिए क्योंकि आप इसमें ध्यान दे सकते हो आप जो parents हैं उसमें ध्यान दे सकते हो क्योंकि आप उसके साथ 24 घंटे हो और आप उसकी activity को बहुत अच्छे से देख सकते हैं ठीक है तो और अगर आपको लगता है कि कोई भी particular symptoms उसमें शो हो रहे हैं तो उसक अच्छे से उसको watch करिए कि वो repeatedly कितने टाइम कर रहा है या सिफ एक दिन किया उसने और फिर नहीं continue कर रहा है या कब से कर रहा है ठीक सारी चीज़ें आप देखिए और फिर आप डॉक्टर के पास जाईए और उनको सारी चीज़ें बताईए ताकि वो एक particular diagnosis बना सके और ट्रीट कर सकें और आपके बच्चों को अगर कोई से related problem है तो परमनन दाइरवेदा में हमारी जो क्लिनिक है उसमें शीरोधारा भी हम देते हैं बच्चों को ठीक है यानि कि सिर पे धारा देते है तेल की जिससे जो होता है उसका ब्रेन का डवलप जो है वो अच्छा होता और यह नहीं करिए कि आप अगर समाज के साबने जाएंगे और समाज को यह पता चलेगा कि आपकी बेटे को कोई problem है या बच्ची को कोई problem है तो वो आपको जज़ करेंगे ऐसा नहीं करिए क्योंकि आप उनका ही बच्चों का फीचर फिर बबात कर रहे हैं कि आप उनको इग्नोर कर रहे हैं उनको दिखाने नहीं जा रहे हैं तो और जैसे जैसे बड़े होंगे तो जो कंडिशन है वो वस्ट होती जाएगी ठीक है तो इसलिए उसको इग्नोर नहीं करें और आपको ऐसा लगता है तो हमें कॉल करके या हमारे जो कॉलिम नंबर भी दिया जा र कर दो